लगातार खब्रों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागते आप सभी का मैं आपके साथ प्रिया शर्मा और आप देख रहे हैं न्यूस 29 इंडिया अब एक नजर देश विदेश की खबरों की और कल मकर सक्रान्ती है लेकिन इस्तेवहर का उत्सा आज से ही दिखाई देने लगा है सक्रान्ती पर आस्मा उर्दी हुई रंग बिरंगी पतंगों से सराबोर हो जाता है पतंग से पतंग काटने वालों के मन में अलग ही उत्सा दिखाई देता है लंबे समय तक आस्मा पर टिके रहना अपने वर्चियोस विकी कहानी बया करता है चत पर DJ सिस्टम लगाना और काटा है चिलाना अमूम यह आवाज इस तेवहार पर सुबह से ही सुनाई देने लगती है सक्रान्ती पर देश में गुजरात में पतंग उडाने का सबसे बड़ा आयोजन होता है लेकिन क्या आप जानते हैं पतंग उडाने का इतिहास क्या है यह कहां से आया और अब देश में किन राजियों में बड़े पेमाने पर काइट फेस्टिवल मनाया जाता है चीन में इस बार 37 वा इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल मनाया जाएगा यह चीन के वैफांग शहर में मनाया जाता है जिसमें हर बार करीब 30 देशों के 500 से ज़्यादा लोग हिस्सा लेते हैं इस फेस्टिवल में रूस, अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, जापान, फ्रांस, कनाड़ा और इंडरनेशिया समेट अन्य देशों के हजारों लोग देखने आते हैं यह हर साल 20 से 25 अपरेल के बीच मनाया जाता है एक रिपोर्ट के मुताबिक वेइफांग में हर साल करीब 80 लाग से ज़्यादा पतंगे बनाई जाती है इन्हें चीन के साथ-साथ दुनिया के कई देशों में भेजा जाता है वेइफांग की आबादी करीब 9.5 लाग है इनमें से 25 फीस्ती लोग साल पर पतंग बनाने के काम में लगे रहते हैं जानकारी की मुताबिक पतंग उडाने की परंपरा पर्शिया से आई है यहां से आए मुस्लिम व्यापारियों और चीन से आए बोध लोगों ने इसकी शुरुवात की थी यह भी कहा जाता है कि नवाबों के काल में पतंग उडाना मनुरंजन का साधन हुआ करता था लेकिन अब कई देश में पतंग महुत सव शुरू हो चुका है गुजरात में हर साल 7 जनवरी से 15 जनवरी के बीच इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल का आयोजन होता है इसमें कई विदेशी शहर हिस्साले ने पहुंचते हैं जिसमें जापान, मलेशिया, चाइना, सिंगापूर आदी शामिल है यह भारत की राजधानी दिल्ली में जनवरी में होता है, यह पाली का बाजार और कनार प्लेस पर आयोजित होता है जहां पूरी दिल्ली से लोग आकर पतंग महुत सव का मजा लेते हैं, इस दोरान कई पतंग प्रतियोगिताएं भी आयोजित की जाती है जीतने वालों के लिए बड़े इनाम की विवस्ता की जाती है जेपुर इंटरनाशनल काइट फेस्टिवल भी मकर सक्रांती पर आयोजित होता है हाला कि इसका तैसमय 14 जनवरी ही है यह मकर सक्रांती के दिन के बाद 3 दिनों तक जारी रहता है बसंद पंचमी काइट फेस्टिवल पंजाब में बसंद पंचमी के दिन मनाया जाता है इस दिन सभी सर्सों के लह लहाते खेतों के बीच पतंग उडाते हुए नजर आते हैं इस पर्व के दोरान मुख्य आकर्शन होता है पेंच लडाना पतंग उडाने की प्रतियोगीताओं का भी आयोजन किया जाता है बने रहे निउस 39 इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश